अपने शब्दों की सार संभाल करते रहिएगा, कहीं ये शब्द भीतर के विचारों के साथ ताना बाना बुनकर किसी नकारात्मकता को जन्म तो नहीं दे रहे हैं, ज़बरदस्ती की सिंपैथी हासिल करने की ओर तो नहीं जा रहे हैं, व्यग्रता कुंठा तो नहीं बता रहे हैं। ये शब्द जब किसी के लिए प्रेरणा बनते हैं तो स्वयं के भीतर भी सकारात्मकता का बीज रोपित करने वाले होते हैं। और जब भी ये शब्द बारंबार ये कहते हैं कि इस वजह से सफल नहीं हो पाया, इस व्यक्ति विशेष के साथ में ये अवस्थाएं धोखे वाली रही, इसी वजह से हम आगे नहीं बढ़ पाए और ऐसे धोखे सहन करते चले गए, बारंबार अवसर आए चले गए, मैं क्या करूं, बड़ा ही हताश हूं। ये शब्द जब भी मन के भीतर से निकल कर आते हैं, यकीन मानिए वो नकारात्मकता के गहरे सिरों को देने वाले होते हैं। धीरे धीरे लोग ऐसे व्यक्ति विशेष के साथ एक दूरी बनाने लगते हैं। और जब भी हम अपने भीतर के संघर्षों के साथ में लगातार हैं, परंतु उन संघर्षों के साथ में भी मुस्कुरा रहे हैं, जो अवस्था सामने है, जो स्थिति सामने है, उसको समझने का प्रयत्न कर रहे हैं। लोगों के समक्ष जब बारंबार व्यक्ति हताशा भरे शब्द रखता है, निराशाओं और अवसाद के साथ में अपनी बात को रखने वाला होता है, उसके साथ एक दूरी बनती चली जाती है। चंद्रमा मनसो जात, चंद्रमा मन की गतिविधियों के अधिपति हैं। मन के भीतर जो निरंतर गतिमान है, जो चलायमान है, वो परिवर्तन के अद्भुत सिरों के साथ में है। व्यक्ति अपने जीवन भर में कल्पना भी नहीं कर पाता कि वो एक क्षण के साथ में कितने विचारों को आते और जाते हुए देखता है, परंतु ऐसा होता है। चंद्रमा की द्रुतगामी स्थितियों की तरह ही व्यक्ति का मन भी बड़ा ही तेज चलायमान है। भीतर जो भी विचार आए उसको हाथों हाथ सामने रख दिया गया, उसका प्रभाव क्या रहा लॉन्गर टर्म के प्रोस्पेक्ट में व्यक्ति खुद भी नहीं समझ पाया। इसी वजह से आज हम रुकें थोड़ा सा, हम अपनी अवस्थाओं को समझने का प्रयत्न करने वाले हों कि हम जा कहाँ रहे हैं, किस दिशा के साथ में खुद को निर्देशित कर रहे हैं। एक बार जब ये स्पष्टता सामने आने लगती है तो व्यक्ति अपने शब्दों के मूल्य को समझता है और उसका मूल्यांकन करता हुआ बहुत अच्छे सिरे के साथ में अपनी बात को रखने वाला होता है। निराशाएं, हताशाएं, संघर्ष, असफलताएं, ये सब कुछ आसपास रहेंगे ही, क्योंकि ये जीवन की परिभाषा है। परंतु व्यक्ति इसमें कितना स्थिरगामी होकर खुद को देखने का प्रयत्न कर रहा है, और किस तरह से खुद को लेकर चल रहा है, ये महत्वपूर्ण बात है जो शब्दों के माध्यम से सामने निकल कर आती है। आज पूरे ही दिवस विशेष में क्या-क्या शब्द कहे गए या सुबह ये कार्यक्रम देख रहे हैं तो खुद को इतना अवेयर करें कि जो भी हम कहें एक बार उस बात को पुनः अपने लिए ही अवलोकित करने वाले हों, क्या कहा गया और किस तरह से कहा गया। बहरहाल ये एक चर्चा है और विषय संवाद है। व्यक्ति जब भी जीवन यात्रा को ऐसे शब्दों के साथ में, ऐसी चर्चाओं के साथ में जोड़ता है तो स्वयं को एक नई धुरी की तरफ लेकर जा पाता है। हम यहाँ त्योहारी समय की ओर बढ़ रहे हैं। उसके पहले के दिवस का dainik rashifal 9 NOVEMBER 2023 की यात्रा क्या कह रही है, चर्चा उस अवस्था की। चंद्रमा कन्या राशि स्थान में, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र स्थितियां, गुरुवार है, कार्तिक मास, कृष्ण पक्ष अपनी पूर्णता की ओर अग्रसर है, तो वहीं रमा एकादशी व्रत, गोवत्स द्वादशी पूजा भी आज के दिवस विशेष में ही। हम चर्चा की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। यहाँ आप देखिएगा कि नौकरी पेशा जीवन में भागदौड़ कुछ हद तक तनाव ग्रसित करने वाली स्थितियों को लेकर आ सकती है। स्वास्थ्य के प्रति सावधानी बरत कर चलें। बैंकिंग संबंधी कामकाज में लंबे समय से कोई भी अटकाव की प्रवृत्तियां बनी हुई थी तो आज वहां से समाधान की यात्रा को स्वयं के लिए सूझबूझ के साथ में तय किया जा सकता है। वहीं आपके लिए आज जो महानुभाव लंबे समय से अटकाव लेकर चल रहे थे उनसे भी अब एक दूरी बन सकती है। कम्युनिकेशन में रिएक्टिव होने से बचिएगा। रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में किसी भी तरीके की जल्दबाजी को अपने साथ अपनाकर चलने की आवश्यकताएं आपके लिए नहीं है। वृषभ राशि, सर्वप्रथम नौकरी पेशा जीवन में खुद को टास्क ओरिएंटेड रखिएगा। हम स्ट्रक्चर्ड रहें, ऑफिस पॉलिटिक्स से दूरी बनाकर रखें। व्यापारिक जीवन में नए लोगों के साथ में मिल रही स्थितियां सकारात्मक पक्ष को उजागर करने वाली होगी। सर्वांगीण लाभ में वृद्धि के तत्व विशेष निरंतर तौर पर आपके लिए बने हुए हैं। मन के भीतर की घबराहटों से मुक्त होकर चलने का पूरा पूरा प्रयत्न करें। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस को एस्टेब्लिश करके चलने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए यहाँ पर रहेगी। वहीं ये निवेदन है आपसे कि आज किसी भी महत्वपूर्ण कार्य की ओर जा रहे हैं तो विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ के साथ में दिवस की शुरुआत की जा सकती है। ध्यान की केंद्रित परिभाषाओं को अपने साथ लेकर चलते हुए आगे बढ़ना आपके लिए हितगामी रहेगा। मिथुन राशि, देखिए, आपके लिए व्यापारिक जीवन में आज ठहराव है, कुछ रुकावटें भी आ सकती है, संभल कर निर्णय लें। वहीं नौकरी पेशा जीवन में फ्रस्ट्रेशन के मेजर्स त्योहारी समय के पहले डिस्टर्ब कर सकते हैं, वहाँ से भी दूरी बनाकर रखने की ज़रूरत रहेगी। खुद को जितना मैनेज करके आप चलेंगे, कौन सा कार्य किस समय अवस्था के साथ में करना है, उसका क्या प्रतिबिंब और स्वरूप सामने निकल कर आएगा, ये सारे ही विषय जांचते हुए चलिएगा। सिचुएशनल बेसिस के ऊपर जितना आप अवेयर रहेंगे उतना अच्छा है। अपने रूटीन को फ्लेक्सिबल रखने की पूरी पूरी कोशिश आप करते चले जाइएगा। हृदय संबंधी रोगों से सावधानी बरतें। वहीं पर आज के दिवस की भागदौड़ को स्वीकार करने की आवश्यकता है। यात्राएं टाली जाती हैं तो ज़्यादा अच्छा है। आध्यात्मिक स्तर पर तेज आपके लिए बड़े ही गतिमान सिरे के साथ में उजागर होकर चलता चला जा रहा है। कर्क राशि, सर्वप्रथम यहाँ नौकरी पेशा जीवन में कोई भी नएपन का स्वरूप आपके समक्ष निकल कर आता है, उसकी सहज स्वीकारोक्ति को बनाकर आप यहाँ गतिमान हो सकते हैं। सिचुएशनल बेसिस पर जितना अवेयर रहेंगे उतना बेनिफिट है। कहीं मोल्ड होना है, अपनी एडामेंसी को हटाकर चलना है, ये सारी ही जो डेफिनेशंस होती है आपके लिए सपोर्टिव बेस को एस्टेब्लिश कर रही है। सर्वांगीण लाभ की स्थिति में वृद्धि है। माता पिता के साथ में जुड़ाव का केंद्र बिंदु आपके साथ बहुत अच्छे से संबंधों के सरोकार के साथ में चलायमान है। महत्वपूर्ण बात ये कि जो भी महानुभाव आपके साथ में नए सिरे में जुड़ना चाहते हैं, सहयोग रहेगा और जो शर्तें लागू वाली स्थितियां होती है, स्पष्ट तौर पर यहाँ आपके समक्ष एक अवस्था स्पष्टीकरण देती चली जाएगी। और वहीं ये निवेदन है आपसे कि दांतों से संबंधित तकलीफों से भी संध्या समय अंतराल में सावधानी बरतें। सिंह राशि, देखिए यहाँ धनागमन में वृद्धि है, यानी फाइनेंशियल गेन आपके साथ में है और वहीं नौकरी पेशा जीवन में आपकी एक्सेप्टेबिलिटी बहुत अच्छे से बनी हुई है। जो बात रख रहे हैं उसको स्वीकार किया जा रहा है। कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में है। बड़े निर्णय की अवस्थाओं को उजागर करने में एकादशी का ये समय अंतराल आपके लिए अत्यंत विशेष कहा जाएगा। और वहीं जो भी कमिटमेंट की अप्रोच है उसको आप वर्बल नहीं और लिखित माध्यम के साथ, रिटर्न कम्युनिकेशन के साथ में लीजिएगा, जिससे स्पष्टता बनी रहे। आध्यात्मिक स्तर पर प्रगति बहुत अच्छे से। और वहीं आज के दिवस में कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस है। जो बात आप रख रहे हैं लोगों के साथ में वो बहुत अच्छे से जुड़ रही है। प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ को सेग्रीगेट करके चलिएगा, अन्यथा दोनों ही जगह है दुविधाओं के केंद्र बिंदु बढ़ सकते हैं। इस बात से सावधानी रखें। वहीं रचनात्मक क्षेत्र विशेष में वृद्धि आपके लिए बनी हुई है।
कन्या राशि, देखिए सर्वप्रथम तो यहाँ किसी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं तो अत्यंत सकारात्मक स्तर के साथ में खुद को आप निरूपित करने वाले होंगे। फ्लेक्सिबल रहिएगा रूटीन के साथ में। भाग्य का सहयोग आपके साथ में बना हुआ है। अपनी क्षमताओं पर पूरे तरीके से विश्वास स्थापित करते हुए आगे बढ़ने का प्रयत्न करते चले जाएं। जो भी महानुभाव यहाँ यात्राओं से संबंधित स्तर के साथ में खुद को तीव्रगामी होकर आगे बढ़ाना चाहते हैं, वहाँ पर भी सहयोग की स्थितियाँ आपके लिए बड़ी ही गहनता के साथ में स्थापित होकर आगे बढ़ रही है। जो महानुभाव कामकाजी जीवन में लंबे समय से रुकावटें महसूस कर रहे थे, उनके लिए पुनः फ्लॉलेस मेजर्स यहाँ एस्टेब्लिश होते चले जा रहे हैं। कन्या राशि के महानुभावों के लिए यहाँ रिसर्च संबंधी कामकाज में भी पॉजिटिविटी रहेगी। तो वहीं आप वस्त्र उद्योग संबंधी किसी भी क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़े हुए हैं, आपका हस्तक्षेप और आपकी तीव्रता देखते ही बनते हैं। वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम खर्चों पर नियंत्रण रखकर आज की यात्रा को तय करने का पूरा पूरा प्रयत्न आप कीजिएगा। विदेश संबंधी कार्यों में वृद्धि है। रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट है। ये वो समय अंतराल है जहां रियल एस्टेट या फिर कोई भी कमीशन संबंधी कामकाज में तीव्रगामी होकर चलने का प्रयत्न करें, वहीं से आर्थिक पक्ष में तेजी आप स्वयं के लिए प्राप्त करते चले जाएंगे। जो आपका हुनर है, जो आपकी कार्यशैली है, वो पूर्णतया आज आपके लिए सहयोग में तो है, परंतु संघर्षों के बाद में वहां से अवस्थाएं स्पष्ट तौर पर आपको आगे बढ़ाती हुई प्रतीत होती है। कला संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में डेवलपमेंट के जो मेजर्स हैं वो आपको अटमोस्ट पॉजिटिव लेवल दे रहे हैं। ये निवेदन है आपसे कि आज भाइयों तथा मित्रों के साथ संबंधों को विशेष तौर पर संभालते हुए आगे बढ़ते चले जाएं। वहीं वृश्चिक राशि, देखिए स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज आज एक अलग पॉजिटिविटी को आपके साथ में एस्टेब्लिश करके चल रहा है। वहीं ब्लड को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम्स, भले ही एनीमिक होने वाली अप्रोच हो गई, चाहे ब्लड शुगर लेवल हो गया या फिर ब्लड प्रेशर हो गया, सावधानी ऐसे सिरों के साथ में स्वास्थ्य में संभालने की आवश्यकता। और वहीं विद्यार्थी वर्ग एकाग्रता को पुनः प्राप्त करने वाले होंगे। आपके निश्चल मुस्कुराहट कई कार्यों में विजय के प्रतिबिंब आपके समक्ष रखती चली जा रही है। जो महानुभाव अपने कार्य क्षेत्र में लंबे समय से कुछ लोगों की वजह से अटकाव महसूस कर रहे थे, नकारात्मकता के सिरों को देख रहे थे, उनके लिए भी अब सहूलियत भरे आधार निरंतर तौर पर सामने आने वाले रहेंगे। आपके लिए यहाँ टेक्निकल फील्ड स्पेसिफिक के साथ में बड़े डेवलपमेंट सामने आ सकते हैं। उस अवस्था विशेष को जीवन यात्रा में अपनाकर चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं बनी हुई है। धनु राशि, फ्लेक्सिबल रहिएगा अपने रूटीन के साथ, उसका बेनिफिट आपको मिलता चला जाएगा। और वहीं पर यह भी याद रखें कि हमें कहीं पर भी अटकाव और भटकाव के साथ नहीं चलना है। बारंबार लोगों के साथ में अपनी स्थितियों को यहाँ नकारात्मक करने से आपको बचना है। यानी कि कई बार व्यक्ति पशुपेश में होता है, नेगेटिव एस्पेक्ट में होता है, वो बात नकारात्मक कह रहा होता है परंतु स्वयं को भी उसी आधार में जोड़ रहा होता है। उसे मुक्त रहकर चलिएगा। पारिवारिक जनों के साथ में संवाद कौशल बनाकर रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। बृहस्पति प्रधान राशि के महानुभावों को यहाँ अपने लिए कुछ नए प्रोस्पेक्ट्स को डेवलप करने की अप्रोच को ज़रूर इवॉल्व करना चाहिए, ये भी हम निवेदन आपसे करना चाहेंगे। और वहीं धनु राशि के महानुभावों के लिए इस समय विशेष में पिता के साथ संवाद कौशल बनाकर रखना ज़रूरी है। कम्युनिकेशन में किसी भी तरीके के कॉन्ट्राडिक्शन के अप्रोच को अपने साथ लेकर चलने से आप बचिएगा। मकर राशि, भाग्य का सहयोग आपके साथ में बना हुआ है। आध्यात्मिक स्तर पर तीव्रता है। जो सिरे लंबे समय से आपके प्रति नकारात्मकता भरे स्तर को उजागर कर रहे थे, उससे हटकर आप आगे बढ़ने वाले होंगे। फ्लेक्सिबल रहिएगा रूटीन के साथ में। यात्राएं आपके लिए बेहद अच्छे स्तर सामने लेकर आती चली जा रही है। शनिदेव प्रधान राशि के महानुभावों को चाहिए कि सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में जो वृद्धि आप देख रहे हैं उसको और तीव्रगामिता के साथ में अपने लिए आप देखते चले जाएं। मकर राशि के महानुभाव कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में और अधिक तीव्रता के साथ खुद को आगे बढ़ाने का यदि यत्न एवं प्रयत्न करते हैं तो बेहद शानदार अवस्थाएं सामने निर्मित है। यहाँ किसी भी इंटरव्यू की तरफ आप जा रहे हैं या किसी भी निर्णायक एक तरह से चर्चा की तरफ आप जा रहे हैं, वहाँ सकारात्मक पक्ष आपके लिए उजागर रहेगा। जो कार्य लंबे समय से अटकाव में थे वहाँ से बहुप्रतीक्षित सफलता आपके लिए बेहतरी लेकर आ सकती है। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट है। मन के भीतर की घबराहटों से मुक्त होकर चलें। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस को अपनाकर चलने का प्रयास कीजिएगा। किसी भी तरीके के आप मेजर लेवल के डिसीजन की ओर जा रहे हैं, परिवार को उसमें सम्मिलित करने में आपके लिए ही बेहतरी रहने वाली होगी। अपनी क्षमताओं पर पूरे तरीके से विश्वास करके चलने की आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। कुंभ राशि के महानुभावों को थ्रॉट इन्फेक्शन को रिलेट करती प्रॉब्लम से काफ़ी हद तक सावधान रहने का प्रयास करना चाहिए। और वहीं याद रखें कि जो कार्य किसी व्यक्ति विशेष के सहयोग से ही पूर्ण हो सकते हैं, वहाँ ज़बरदस्ती की जद्दोजहद करने के बजाय उस सिरे के साथ में खुद को जोड़ने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए रहेगी। और वहीं इस समय अंतराल में ऑटोमोबाइल तथा मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज में विशेष तौर पर वृद्धि के संपन्न प्रतिबिंब आपके सामने आ सकते हैं।
मीन राशि, व्यापारिक जीवन में एक अलग तीव्रता के साथ में आप स्वयं को देखने वाले होंगे। आत्मविश्वास में जब वृद्धि हो तथा साथ ही साथ लोगों का सहयोग भी प्राप्त हो रहा हो तो हम अपने रूटीन को स्ट्रक्चर्ड करके चलें। यहाँ स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज पॉजिटिव है। गृहस्थ पक्ष के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। विदेश संबंधी कार्यों में सप्तम भावस्थ चंद्रमा की वजह से अच्छे संकेत आपके समक्ष उजागर हैं। पारिवारिक जनों के साथ में जितना आप जुड़ाव का केंद्र बिंदु अपने साथ में लेकर चलते हैं, उतनी ही जीवन यात्रा को बेहतर से बेहतर सिरे अपने समक्ष सौंपते चले जाएंगे। ये याद रखिएगा कि यहाँ आपको एकांत की आवश्यकता है। मन के भीतर जो दिग्भ्रमित करने वाली स्थितियाँ होती है उससे मुक्त होकर यदि चलना है तो ट्रैंक्विल का बेस आप अपने साथ में ज़रूर स्थापित करके चलते चले जाइएगा। और वहीं आज के दिवस विशेष की महत्वपूर्ण बात यह है कि संपन्नता एवं मन के भीतर का जो आनंद होता है वो बहुत गहराई से निश्चल प्रतिबिंब को लेकर चलता चला जा रहा है। तो ये था 9 NOVEMBER 2023 का dainik rashifal. हम इसी तरह से उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।